जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम। आज भारत बंद है और उस विषय में मैं आप लोगों को कुछ विशेष सूचनाएं देना चाहता हूं। जैसा कि आपको पता है, आज हमने शांतिपूर्ण तरीके से भारत बंद रखा है, लेकिन इसके बावजूद कहीं ना कहीं कुछ घटनाएं घट सकती हैं। उन घटनाओं के बारे में मैं आपको पहले ही अलर्ट कर रहा हूं। इसी वीडियो में मैं अपना नंबर भी दे रहा हूं। अगर किसी जगह भी ऐसे कोई लोग जो ज़बरदस्ती दुकानें बंद कराएं या कोई तोड़फोड़ करते हैं तो मैं अपना नंबर दे दूंगा। आप जितना जल्दी हो मेरे इस नंबर पर संपर्क करना। सबसे पहले मैं बता देता हूं कि हमने जो बंद रखा है स्वेच्छा से रखा है, किसी के ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, ना किसी की दुकान ज़बरदस्ती बंद कराई जाएगी, ना कोई तोड़फोड़ होगी। स्वेच्छा से बंद है, ना किसी की निजी संपत्ति और ना किसी की सरकारी संपत्ति को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। लेकिन इसके बावजूद भी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि कुछ एक लोग जिनकी हैबिट होती है वो ना तो हमारी तरफ से होंगे ना उनकी तरफ से, वो ऐसे बीच में बैठे लोग जिनका काम है दंगे फैलाना, वो ज़बरदस्ती हमारे नाम से आपकी दुकानें बंद करवा सकते हैं, तोड़फोड़ भी कर सकते हैं, लूटपाट भी कर सकते हैं, क्योंकि वो तो लुटेरे हैं, उनको मौका मिलना चाहिए और ये मौका उनके पास है। तो मैं सबसे पहले दुकानदारों से कहना चाहता हूँ, एक दिन में कुछ नहीं होता। आप एक दिन में अपनी दुकानें आराम से बंद करें, एक दिन की छुट्टी बनाएं, ताकि आपकी दुकानें भी सेफ रहे और हमारी जो इज्जत है कि हम शांतिपूर्वक बंद करवा रहे हैं वो इज्जत भी बने रहे। नहीं तो ये लोग हमारा नाम बदनाम करने के लिए कहीं भी कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन जैसे ही अगर कोई ऐसा मिलता है, हमारे जो आदमी जगह जगह आज मार्केटिंग में, मार्केट में और सब जगह घूम रहे हैं, उनका काम मैंने सिर्फ ये कहा है कि जो भी दुकान बंद नहीं होती है उसकी सिर्फ फोटो क्लिक करना है और आपको कुछ नहीं कहना है। उसके बाद हम कल मीटिंग करेंगे, जो आज दुकान खोलेगा उस दुकान का बहिष्कार करेंगे, आगे से उससे हमारा कोई भी मेंबर सामान नहीं खरीदेगा। हमारा सिर्फ ये मकसद है, यानी स्वेच्छा से बंद है, जो नहीं करेगा उसका हम लोग मिलकर बहिष्कार करेंगे, हम आगे से उस दुकान से कोई भी सामान नहीं खरीदेंगे। अगर इसके बावजूद भी कोई लूटपाट करता है या इस तरह ज़बरदस्ती आपकी दुकानें बंद कराता है तो मेरा नंबर पहले तो नोट कर लो, eight two nine zero three five four five one three, बयासी नब्बे पैंतीस पैंतालीस तेरह। इस नंबर पर आप मेरे को संपर्क करके बताएं कि यहाँ आपके साथ ऐसी घटनाएं हो रही हैं। या मैं अपने बंदों से भी कहता हूँ, जहाँ आप देखते हो कि कोई अलग गुट बनाकर किस इस तरह की हरकत कर रहा है तो हमें सूचना जरूर करें, क्योंकि हमारा नाम किसी भी तरह बदनाम नहीं होना चाहिए। जैसे उन लोगों ने दो तारीख को जो उपद्रव किया था वो हम कतई बर्दाश्त नहीं करेंगे, ना हम करेंगे और ना किसी को करने देंगे।
दूसरी बात, प्रशासन को सबको सचेत कर दिया गया है और जहाँ तक मेरे नॉलेज की बात है, आज देश में कहीं भी किसी का पेपर नहीं है स्टूडेंटों के लिए। सरकार ने आज के जो पेपर थे तकरीबन तकरीबन रद्द कर दिए गए हैं। उसके बावजूद भी अगर कहीं है तो आप शांति से पेपर देने जाएं और आ जाएं। उसके अलावा जितना हो सके आज स्कूल की भी छुट्टी करें, क्योंकि ये लोग हो सकता है स्कूल बस को भी निशाना बना दें, क्योंकि इन्होंने दो तारीख को जिस तरह सेना की गाड़ियों तक का ऊपर पथराव किया था, रोडवेज बसों पर पथराव किया था, तो हमारा कोई भी आदमी ऐसा काम नहीं करेगा। लेकिन ये लोग इसको बदनाम करने के लिए कहीं भी कुछ कर सकते हैं, तो सावधानी बरतने के लिए स्टूडेंट युवाओं से मैं कहना चाहता हूं कि आज की छुट्टी करें, ज़्यादा ही ज़रूरी हो तो ही निकलें। और सभी जनता से भी फिर अपील करता हूं कि इस बंद को शांतिपूर्वक और एक अच्छे तरीके से करने के लिए आज अपने घरों से ना निकलें। अगर आपको इमरजेंसी है तो ही जाएं, अन्यथा आप एक दिन रेस्ट करें। बिना इमरजेंसी कोई भी घर से बाहर ना निकले और शांति से अपने घरों में रहें और हमारा समर्थन करें। हमने पहले ही बता दिया, ये बंद मेन सिर्फ इसलिए है कि जिन लोगों ने हमारे धर्म का अपमान किया, भगवान श्री राम, बजरंगबली और उनकी फोटो को, कुछ लोग कह रहे हैं कि पहले की थी या कहीं की भी, ये पहले की नहीं, ये आगे भी तुम इसी तरह अगर तुम्हारे को छूट दी गई तो तुम इन मुसलमानों के साथ मिलकर या जो पाकिस्तान से फंडिंग आ रही है देश तोड़ने की, इनसे मिलकर तुम ऐसे ही उपद्रव करोगे और इस देश को बदनाम करोगे। हमने पहले कहा, आप चाहे भीमराव साहब को पूजें या किसी को पूजें, उससे हमें तकलीफ नहीं, लेकिन हमारे भगवानों पर इस तरह का वो करोगे तो बख्शे नहीं जाओगे। और आज से बंद हमने मजबूरी में किया था, मैंने पिछली वीडियो में बता दिया, हम भी नहीं चाहते थे कि बंद हो, लेकिन ये मजबूरी में हो रहा है, सिर्फ आप लोगों को अल्टीमेट करने के लिए और कोर्ट के निर्णय का साथ देने के लिए। अगर इसके बावजूद भी आगे तुमने भारत बंद किया या कोई ऐसी हरकत की तो उसका जवाब करने के लिए तैयार रहना। जिस तरह तुम पिछली बार सत्तर परसेंट ठुके थे, इस बार हंड्रेड परसेंट ठुकोगे, वो भी लट्ठों से। इसलिए इसके बाद के बाद कोई भारत बंद नहीं करेगा। आपको करना है सत्याग्रह करो, धरना प्रदर्शन करो, लेकिन ये बंद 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 कर दो। आज का संदेश यही था, शांति से रहे और कोई भी हमारा आदमी इस तरह का तोड़फोड़ ना करे। जय हिंद, जय भारत।